जैसे कृष्ण माई यूटूब फैमिली वेलकम टू माई चैनल में महाकाल की दिवानी आप सभी को भी महाकाल का दिवाना बनानी आए और आज मैं आप सभी के लिए लाई हो होली की कहानी तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा बिना स्किप करके और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ओके लेट स्टार्ट होली भारत का एक प्रसिद परवा सत्योग में माता भीती और रिशी कस्याप के पुत्र हिरन्य कस्याप और हिरन्याक्ष थे हिरन्याक्ष एक धमनकारी असूर था हिरन्याक्ष ने भू देवी यानि की धरती को नच्ट करने तू उधे रसातल ले गया तब भगवान विश्नु ने वड़ा अतार लेकर भू देवी की रक्षा की और आता ताई असूर हिरन्याक्ष का वद किया अपने छोटे भाई के वद से हिरन्याक्ष बहुत ही क्रोधित हुआ और विश्नु द्रोही बन गया उसे नारायन पूजा से क्रोध होने लगा ब्रह्मतप वो तपस्या करने लगा भगवान ब्रह्माजी से तब कर सक्तियां एवं वर्दान प्राप्त किये और फिर इन सक मालायम की पूजा लोगों पर फोब लगा प्रहलाद की विश्नु भक्ति प्रंतूब ov z 28 की बाद आई गए प्रैम विश्नु भक्त था यृन्याक circuit ने अपने पुत्र प्रहल्याद को प्रेम लोब हुख सब प्रकार से समझाने का प्रयास किया कि विश्नु अशूरों के सत्रू है प्रंतु प्रहलाद की भक्ति दिन प्रती दिन बढ़ती गई और अपने पुत्र को विश्नु भक्ति करते देख हिरन्यकस्यप सह नहीं पाया उसका क्रोध सारी सिमाएं लांग गया अब वो अपने ही पुत्र को मेत्यु दंड देने की चाह रखने लगा होलीका हिरन्यकस्यप और हिरन्याक्ष की बहन थी होलीका वो भी तपस्या कर सक्तिया और वर्दान अरजित किया करती थी उसे वर्दान स्वरूप एक चादर मिली थी जिस चादर को ओरने मात्र से अगनी जला नहीं सकत हिरन्य कस्यप ने अपनी बहन होलिका के साथ मिलकर प्रहलाद को मारने का सर्यंत्र रचा उसने प्रहलाद को से कहा यदि उसी अपनी भक्ती पर भरोशा है तो वह अपनी बुआ होलिका के साथ अगनी में जाकर बैठ जाए अने था विश्नु भक्ती त्याग दे यह सुनकर प्रहलाद अपनी भक्ती के सहाड़े उस अगनी में बैठने को तैयार हो गिया। प्रहलाद की भक्ती विजय बेदी बनाई गई और उसकी चारो और अगनी का प्रबंध किया गया। होलिका अपनी दिव्य चादर ओरकर बैटी जो उसकी रक्षा अगनी से करने वाला था और उसकी गोद में प्रहलाद बढ़ गया अगनी प्रजुलित की गई प्रंतु भक्त प्रहलाद तनिक सा भी विचलिप नहीं हुआ वो अपनी भगवान में ध्यान मगन हो गया अगनी बढ़ने लगी तभी वायू के वेग से लप्टो ने उसे दिव्य चादर को उराक कर प्रहलाद को ढग दिया और आकास वानी हुई कि होलिका ने बरदान का दूर उप्यों किया है जिसके दंड स्वडुप उसकी मिर्टु निस्ची थै और दंड स्वडुप होलिका उसी अगनी में जलकर भस्म हो गई इधर उसका भाई हिरन्य कस्यप अपने प्रिय बहन की मिर्ट्यू से अतिन्त दूखी होकर दिलाप करने लगा अतह एक बार पुना भक्त प्रहलाद की भक्ती विजय हुई एवं अधर्म का नास हुआ होली का उस प्रहलाद को सुरक्चि दिय्ख प्रजा में शंटोस दिखा प्रजा ने उस समनाया यहाह बुराई पर अच्छाए की विजय है अधर्म पर धर्म की विजय और क्रोध पर प्रेम की विजय है प्रजा ने अपना आनंद अलग-अलग रगों से रंगों सो मना कर क अच्छे अच्छे पकवान बनाए गए और गीत घाए गए सत्यूग से कल्यूग तक होली निरंतर मनाई जा रही है तो फ्रेंट्स अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए ज्यादा ज्यादा कॉमेंट कीजिए ओके फ्रे